हम सब को बहुत साथे रिष्टों के बारे में पता है भाई बेन, माँ बाप, बीबी भी मगर आपका अपनी प्रॉब्लम से क्या रिष्टा है? वेलकम तो अनदर एपिसोड ओफ रैंडम विजडम ये मैं क्या कर रहा हूँ? ये अलग-अलग फिरिके हैं लोगों के प्रॉब्लम को देखने के लिए कुछ लोग आख बंद कर लेते हैं, कुछ लोग उसको टेड़ी नज़र देखते हैं कुछ लोग दूर भाग जाते हैं कि शायद दूर से अच्छी लगे प्रॉब्लम कुछ लोग उसको इतना explain करते हैं कि प्रॉब्लम से प्यार हो जाता है कुछ लोग इतना एनलाइज करते हैं कि खुद ही उलज जाते हैं कि प्रब्लम शुरू कहां से हुई थी अब कहां आ गए मगर बिफोर इगो फ़र्दर, लेट मी शेयर अस्टोरी वेट यू एक राजा था जिसको अपनी प्रजा के बारे में कुछ जानना था उसने एक तरकीब लगा के अपने राज्य के तरफ जो सड़क आती थी उस पे एक बहुत बड़ा पेड़ काटके डाल दिया तक कोई अंदर ना सके उसने सारा दिन अब्जर्व किया कि लोग आके उस पेड़ को देखके क्या कहते हैं कुछ लोग पेड़ को देखके उसको ठोकर मार रहे थे कुछ उसको गालियां दे रहे थे कुछ कर रहे थे का हम कैसे करें इसको क्या करें किस ने कर दिया कुछ कुछ उसके ऊपर से घूम के जाने के कोशिश कर रहे थे कोई भी चीज जो है वो कामयाब नहीं हो रही थी वहां पर एक गरीब किसान आया जिसने पेड़ देखा और उसके इमाम का कुछ नहाया सिवा इस बात के कि मुझे तो गाउं जाना ही है मैं इस पेड़ के उठने का इंजार नहीं कर सकता उसनी पूरा जोर लगाया और पेड को देखके उसके बारे में कुछ करने की सोचता है तो जाहर है उसको इनाम मिला मगर बहुत बड़ा सबक मिला सारे गाउं को कि अगर सामने एक प्राब्लम आती है तो उसके बारे में सबसे एक ही एक्शन है सबसे इंपॉर्टन वो है उसके बारे में कुछ करना चाहिए हम फ़िन भी जिन्दिगी में प्राप्म को देख के हम सब अलगलग तरी के सट रेञ्वड कर थे हैं मगर प्राप्म को क्या चाहिए कोई ऐसा जो सामने आके सामनाक करके और पुछे कि के तरह को क्या चाहिए मैं वही है करने के लिए तयार। अगर आपके पास ऐसी प्रावलम आती है तो थोड़ी देर के लिए पीछे हटके कोशिश कीजिए यह जाने की कि हमारा प्लान आप एक्षन क्या होना चाहिए वही उस किसान की तरह जिसको बेड नजर नहीं आया उसको एक रुकावट नजर आई जो उसको अपने काम पे जाने से रोक रही थी अब बताईए आपकी प्रावलम क्या है This was another episode of Random Wisdom